हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Education में। 69000भर्ती आप लोगों के ढेर सारे प्रश्नों का जवाब लेकर ये पांचवा वीडियो हम लेकर आए हैं और उम्मीद करेंगे कि आपके जितने भी प्रश्न उनका सॉल्यूशन आपको मिलता जा रहा होगा इन वीडियोस के फॉर्म में। ठीक है, अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। और आप सभी से निवेदन है कि आप लोगों की मुझे लगता है कि इच्छा रहती होगी कि आप पार्टिकुलर एक एक लोगों को मैं कमेंट करके जवाब दूं, जो थोड़ा सा परेशानी वाला काम रहता है कि एक एक लोगों का जवाब दूं, इसीलिए मैं सारे प्रश्नों को कलेक्ट करके एक वीडियो के फॉर्म में सबको जनरल आंसर कर देता हूं, ताकि किसी को परेशानी भी ना हो और मैक्सिमम लोगों के प्रश्नों के जवाब भी मिल जाया करें। ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप कॉर्पोरेट करेंगे और अपने प्रश्नों का जवाब भी प्राप्त करेंगे और जिनको ज़रूरत है उन तक ये वीडियो भी पहुंचाएंगे, उनको जवाब भी दे पाएंगे अपने हिसाब से। सबसे पहला प्रश्न है डॉक्यूमेंट्स में समस्या। अब देखिए कई ढेर सारे आप लोगों के प्रश्न रहे हैं, तो प्रश्नों की बात करूं तो मैंने सभी की प्रश्नों के यहाँ पर इंगेज किया। सबसे पहले मैं प्रश्न यहीं से ले लेता हूँ, थंबनेल में मैंने प्रश्न नहीं लिखा है। यहाँ पे पिंकी जैडोन जी का प्रश्न है कि लड़कियों की मेरिट अलग बनती है क्या? मैंने बहुत बार इसको रिपीट किया है और पुनः आज बता दूँ सभी को जिनका ये प्रश्न हो, जिन बहनों का, जिन महिलाओं का ये प्रश्न हो कि लड़कियों की अलग मेरिट बनती है। जी बिल्कुल भी नहीं, लड़कियों की अलग से मेरिट नहीं बनती है, एक बात जान लीजिए, ठीक है ना। जो मेरिट बनती है वो ओवरऑल मेरिट रहती है, उन्हीं ओवरऑल मेरिट में आपका सिलेक्शन होता है। तो ये मत समझिएगा कि लड़कियों की अलग से मेरिट बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर I hope जिनके ये जवाब प्रश्न होंगे उनको ये हो गया होगा। आरती गुप्ता जी ने यहाँ प्रश्न पूछा है कि मेरा कॉमर्स की जगह आर्ट फिल हो गया है, मे बी कॉमर्स ऑप्शन नहीं आ रहा था इसलिए आर्ट्स फिल हो गया। बिल्कुल, तो अगर आपने ये भर दिया तो बिल्कुल सही है। अगर देखिए किसी का भी डॉक्यूमेंट इसमें फॉर्म फिलअप करने में, देखिए फॉर्म फिलअप करने में कई त्रुटियां हो सकती हैं। अब इसी प्रश्न से मैं कई प्रश्नों का जवाब दे सकता हूँ। जैसे आपका नाम, जैसे आपके नाम में, पिताजी के नाम में, माताजी के नाम में कोई भी त्रुटि हुई है, एड्रेस में कोई भी त्रुटि हुई है, तो वो अभी बात हुई है, सभी आपके लीगल टीम के लोगों ने बात अपनी पहुंचा दी थी, आप सभी को पता है। तो उनके द्वारा संशोधन का मौका सबको मिलेगा, क्योंकि ये एक दो या सौ दो सौ लोगों की बात नहीं, कई हज़ार लोगों की बात है, बहुत लोगों से त्रुटियां हुई हैं, तो सबको मौका एक बार दिया जाएगा इन सारी चीज़ों पर। तो परेशान, हाँ ये कहा जा सकता है कि संशोधन का अगर आपको मौका दिया जाए तो आप काफ़ी चीज़ें संशोधित कर सकते हैं। तो ये संशोधन का मौका जो है ये सरकार तय करेगी, पीएनपी तय करेगी उनको किस तरीके से देना है। या तो वो संशोधन करवा दें आपको एक वेबसाइट के थ्रू, सारी चीज़ें आपका डिटेल फिर से फिलअप करवा दें, या फिर आपसे एक एफिडेविट ले लिया जाए जिसमें जितनी भी आपसे त्रुटियां हुई हैं उन एफिडेविट में उन सारी त्रुटियों का आप जिक्र करके वो सबमिट कर सकते हैं काउंसलिंग के समय। तो ये प्रोसेस उनको कराना है तो वो वो तरीका समझते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी इन सारी चीज़ों से प्रश्न आपके थे, I hope इसका जवाब आपको मिल गया होगा। इसके अलावा तमाम प्रश्न आप लोगों के रहे हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पर, जैसे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे लग रही है यहाँ पर है, आ, बंदरा मोदनवाल जी ने यहाँ पर बोला है कि जिसके नब्बे नंबर हैं और ओबीसी है उसके तीन सही हैं, क्वेश्चन गलत हो गए हैं तो वो सत्तासी पर आ जाएगा। अब आप बताइए कि महोदय जी कि उन उसका साठ प्रतिशत निकाला जाए वगैरह वगैरह। मुझे ये बताइए कि ये क्यों साठ परसेंट आप निकाल रहे हैं, क्यों पैंसठ प्रतिशत निकाल रहे हैं? जो नब्बे नंबर है और जो संतानवे नंबर उसको वैसे ही क्यों नहीं रहने दे रहे हैं? क्यों अपना इतना ज़्यादा दिमाग खर्च करने की आपको आवश्यकता आन पड़ी है? जब सीधे सीधे यहाँ पर आप, और वो अभी मीटिंग आज तय हो जाएगा वो कि आपको तीन नंबर देना है कि डिलीट करना है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा पेशेंस रख लीजिए सभी लोग। प्रश्न मैक्सिमम यही प्रश्न है, मैं बता रहा हूँ कि ये प्रश्न हज़ारों से भी ज़्यादा सभी वीडियोस को अगर मैं मिला लूँ तो कई हज़ार प्रश्न ये इन्हीं पर है, इन्हीं पर है, इनके डाउट ही नहीं क्लियर हो पा रहे हैं एज ऑब्वियस, क्योंकि डाउट बनाया गया है पीएनपी के द्वारा, इसलिए डाउट हैं सबके अंदर। अगर वो स्टार एक जगह नीचे लिख के स्टार को दिखा देते कि ये कॉमन अंक है या डिलीट है तो लोगों की इतनी ज़्यादा भ्रम की स्थिति बनती ही नहीं बनती, ठीक है ना। तो ये बात समझना चाहिए। लेकिन जितना भी एज ऑन अभी तक हम लोग समझे हैं, स्टार का कॉमन अंकों के अंतर्गत ही रखा गया है और उसी को हम लोग लेकर चल रहे हैं। बाकी आज मीटिंग में सारी चीज़ें कंफर्म हो जाएंगी, ठीक है। तो इसको लेकर परेशान नहीं होना है। और भी कई प्रकार के आप लोगों के प्रश्न हैं। हाँ, ये प्रश्न बहुत अच्छा है हिना अंसारी जी का कि गुणांक पॉइंट तीन स्थान तक निकालना है या पॉइंट दो स्थान तक इसका जवाब देना है। देखिए कई लोगों के ये प्रश्न रहे हैं, काफ़ी दिनों से मैं इसको देख रहा था, मैं बार बार भूल जा रहा था इसको प्रश्न को टेकअप करने के लिए। गुणांक जो है देखिए पॉइंट दो स्थान तक जनरली हम लोग लेते हैं। जैसे किसी का गुणांक होगा छाछठ दशमलव दो एक, किसी का हो सकता है उनसठ दशमलव नौ एक, ठीक है, ये है दो अंकों तक हम जनरली लिखते हैं, जितने डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें यही चीज़ शो करते हैं। लेकिन जब मेरिट की बात आती है, जब मान लीजिए किसी का छाछठ दशमलव दो एक है और किसी अन्य व्यक्ति का छाछठ दशमलव दो एक है, ठीक है, तो अब यहाँ पे तीसरे डिजिट की बात होगी कि किसको वरीयता देनी है, कौन ज़्यादा है, तब वहाँ पर आगे बढ़ा जाता है। यहाँ पर मान लीजिए आपका नौ हो गया, किसी का आठ हो गया, तो आपको पहले वरीयता मिल जाएगी, यही होता है। लेकिन कॉमन की अगर आपने बात की है तो वो दो अंकों तक ही मेंशन किया जाता है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। और भी कई लोगों के प्रश्न हैं। स्वाति सिंह जी ने यहाँ पूछा है कि सर कितने स्टूडेंट पास हो रहे हैं। देखिए आइडिया वाइडिया लगाने वाली कोई बात नहीं है, जितनी भी आइडियाज़ लगानी है मैंने भाई कई बार सेव गुणांकों की वीडियो बनाकर बता दी है। अब जिसको बार बार आइडिया लगाकर ही वीडियो बनानी है ये तो वो लोग बना रहे हैं, आप उनकी वीडियो आप लोग देखते ही होंगे सब लोग, मैक्सिमम लोग। तो एक बात यहाँ बता दूँ, जो आइडिया लगाना कुछ घंटों बाद वो सारी चीज़ें क्लेरिफाई हो जाएंगी, ठीक है। तो इसको लेकर परेशान नहीं होना है और जल्दी आप लोगों को सारी सूचनाएं करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फिर वहाँ पर कोई आइडिया नहीं लगाने की ज़रूरत है, कोई संभावना प्रकट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।
ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनानी है, जल्दी से सारे आंसर्स देने हैं। हाँ, यहाँ पर जयदेव शर्मा जी का प्रश्न है कि सर रिप्लाई करिए, जो याची बनता है उसी का नंबर बढ़ता है या सभी का बढ़ेगा? देखिए ये प्रश्न काफ़ी बेहतर प्रश्न है। और देखिए अगर जहाँ तक उत्तर कुंजी की बात कर रहा हूँ मैं, जितना तक मुझे जानकारी है, जितना तक मेरा अनुभव कहता है कि उत्तर कुंजी में जिस हिसाब से अभी रिजल्ट भी नहीं आया है, तो नंबर ऑफ कैंडिडेट भी नहीं पता है सीटों के सापेक्ष, तो उत्तर कुंजी में अगर या आपको लाभ मिलता है कि इतने अंक और बढ़ेंगे तो वो सभी को मिलेगा। चार लाख दस हज़ार जो अभ्यर्थी हैं सबको लाभ होगा, वहाँ पर याची लाभ वाली स्थिति नहीं आएगी। याची लाभ वाली स्थिति जो आती है, ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव रहा है कि जब आपकी कोई भर्ती प्रक्रिया मान लीजिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ आपने देखी, अड़सठ पाँच सौ, उसमें इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन लोग एक बार में सफल घोषित कर दिए गए। बाद में बोला गया जितनी रिमेनिंग सीट है उसको आगे बढ़ाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन लोगों ने अपने एक दूसरे से जुड़कर याची बनाए, इकट्ठा किया और फाइल किया और फिर लोगों को लाभ मिलने लगा। कब मिला? जब सीटें खाली रही हैं तब मिला वहाँ पर, तब वहाँ पर लाची याची लाभ वाली स्थिति आ जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये अभी मत समझिएगा, जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक ये चीज़ स्पष्ट नहीं हो पाएगी सीटें खाली होंगी या नहीं। सीटें खाली होती हैं तब वहाँ पर लाची याची लाभ वाली स्थिति उत्पन्न होती है, जहाँ तक मेरा अनुभव है। बाकी आपको ज्ञान है तो आप ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसको ज़रूर कंसिडर करूँगा। हाँ, इसके बाद आ जाते हैं ओ एम आर से रिलेटेड कुछ प्रश्न हैं आप लोगों के हैं कि सर मेरे ओ एम आर में सिग्नेचर होने से रह गया तो क्या कुछ रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा। देखिए वगैरह वगैरह रिजल्ट, देखिए ओ एम आर से संबंधित मैंने इतनी बार डिटेल बताया, जितने भी डॉक्यूमेंट्स से रिलेटेड है आपके प्रश्न हैं सबकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तीस से ज़्यादा बत्तीस तैंतीस वीडियोज़ बनाए हैं और मुझे लगता है कि उतनी वीडियोज़ अगर आप देख लेते तो आपके बहुत से भ्रम, बहुत से प्रश्नों के उत्तर आपको मिल जाएंगे। ओ एम आर पे आ जाते हैं। ओ एम आर में आपने सिग्नेचर नहीं किया है, इन्विजिलेटर का सिग्नेचर छूट गया था, आपने डेढ़ सौ प्रश्नों को लिखा नहीं है कि मैंने टोटल अटैम्प्ट कितना किया है। अगर ये सारी स्थितियां हैं तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी इसमें प्रश्न नहीं उठेगा, आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है, ये कोई स्थिति नहीं। हाँ, अब आते हैं ओ एम आर के रियल प्रॉब्लम पर। रियल प्रॉब्लम ये है रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर। रजिस्ट्रेशन नंबर आपने सही सही लिखा है और बबल भरने में एक कोई त्रुटि कर दी है तो ज़्यादा ज़्यादा उम्मीद रहती है कि दोनों में से कोई एक सही है तो आपके रिजल्ट आने की पूरी की पूरी संभावना है। लेकिन अगर यही बात की जाए कि यहाँ पर तो ओ एम आर से संबंधित और भी अगर आपके कोई प्रश्न हो तो वो कमेंट कर दीजिएगा। इसके अलावा देखिए इनका भी विवेक कुमार पांडे जी का भी यही प्रश्न था, गुणांक को कहाँ तक दशमलव के कितने अंकों तक जोड़ते हैं हम लोग।
अब बचे कुछ है, कुछ और प्रश्न है मोबाइल नंबर संबंधित लोगों की समस्या हालांकि मैंने इस पर जवाब दे दिया है, कई लोग मॉर्निंग में भी अभी पूछे हैं एक दो प्रश्न और, मोबाइल नंबर से क्या होगा सर, मेरा मोबाइल नंबर खो गया है। पुनः बता दूं, मोबाइल नंबर जब तक आपका एक्टिवेट नहीं कराया जाएगा तब तक फिर आगे की ओटीपी कैसे आएगी। हालांकि अब ये पीएनपी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कुछ इसका और भी आ, कुछ और ओवरब्रिज मेथड खोज दे या कुछ और अपने क्रियाकलाप करा दे। हालांकि मोबाइल नंबर संबंधित समस्या हल होने के बाद ही क्रियाकलाप आगे बढ़ पाएगी। तो परेशान बिल्कुल मत होइए, वो उनकी जिम्मेदारी है, वो उनकी टेंशन है, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। प्रश्न डिलीट होंगे, कॉमन होंगे, इसका जवाब मैंने दे दिया है। आज मीटिंग में ही सारी चीज़ें क्लेरिफाई हो जाएंगी। तो ये कुछ आपके प्रश्नों के जवाब रहे। कोई भी त्रुटियां हैं डॉक्यूमेंट से रिलेटेड सारी डिटेल यहाँ पर मैंने बता दी हैं। हाँ, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे उसकी एक वीडियो यहाँ पर आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन, पूरी वीडियो देख लीजिए। मैंने जो 30-33 वीडियो बनाई है बहुत मेहनत करके बनाई है और मुझे लगता है कि उसमें मैक्सिमम लोगों के प्रश्न के जवाब वहाँ पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो परेशान होने की कहीं ज़रूरत नहीं है, कहीं इधर उधर जाने की, कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। उन सभी प्रश्नों को पढ़ लीजिए, उन सारी वीडियोस को देख लीजिए। अगर फिर भी आपके प्रश्न के जवाब नहीं मिल पाते तो आप कमेंट करिए, मैं पूरी कोशिश करूँगा उसका जवाब देने की, ठीक है। बाकी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, मोटिवेटेड रहिए, अपने इष्ट अपने परमेश्वर की ध्यान आराधना करते रहिए, जो होगा पॉजिटिव होगा, ठीक है। Best of luck, thank you so much.